Maths की Working में Exercise 1 C का Question No. 4 and 6 और 8 जो हैं इसको हमने Notebook पे Solve करना है Question 4 है Multiply by 10 10 से जो है वो हमने Multiply करना है इसमें हमारे पास जो है Amount, Figures है 105, 3, 2, 2, 1, 5, 322 को हमने Multiply करना है 10 से First हमारे पास Digit जो है वो है 0 Right Side से Multiply स्टार्ट करते है 0 जो है इसको हमने पहले 2 से Multiply करना है 0, 2, 0, 0 को जिस Figure से Multiply करेंगे तो 0 का 0 ही रहेगा 0, 2, 0, 0, 2, 0, 0, 3, 0, 0, 0, 5, 0, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 0, 0 Then उसके बाद According to Rule First Digit के नीचे जो है वो हम कुछ भी राइट नहीं करते हैं उसको ब्लैंक छोड़ देते हैं 1, 2 जा 2, 1, 2 जा 2, 1, 3 जा 3, 1, 5 जा 5, 1, 0 जा 0, 1, 1 जा 1 अब हमारे पास Next जो है फिगर्स खतम होगे हैं डिजिट्स तो अब हम इनको प्लस करेंगे 0, 2 में 0 प्लस करेंगे 2, Next फिर 2, 3, 5, 0, and 1 Then Question No.6 है हमारे पास Multiply by Thousand Multiply करना है हमने Thousand से इसमें भी हमारे पास 3,021,123 है हमारे पास और इसको हमने Multiply करना है Thousand से अब इसमें भी हमारे पास Start में 0 है तो 0 को जिससे मर्जी Multiply करेंगे 0 Asset इस रहेगा 0, 3 जा 0, 0, 2 जा 0 जितने भी हमारे पास उपर डिजिट है उतने हम 0 यहां पर Right करनेगे Then उसके बाद According to Rule First जो है डिजिट उसके नीचे कुछ नहीं लिखना अब फिर से 0 है Again हम इनको 0 से Multiply करेंगे तो 0 Asset इस 0 ही लिखा जाएगा थर्ड में अब हमारे पास थर्ड है अब हमने जो है वो टू ब्लोक जो है उसको टू फिगर्स को क्रॉस कर देना है उनके नीचे कुछ नहीं लिखना अब 0 से Multiply करेंगे Again 0 ही आएगा Then 4th digit तो हमारे पास 1 है तो अब हम इसमें 3 जो है वो 3 फिगर्स जो है उनके नीचे कुछ नहीं लिखेंगे और 4 डिजिट से Start करेंगे 1 3 is a 3, 1 2 is a 2, 1 1 is a 1, 1 1 is a 1, 1 2 is a 2 and 3 अब हम इनको जो है वो प्लस करेंगे 0 as it is 0, 0, 0 3 में कुछ भी प्लस नहीं होगा तो 3 as it is 2 में भी कुछ नहीं प्लस हो रहा तो 2 भी ऐसे ही लिखेंगे 1 में कुछ आइड नहीं हो रहा 1, 1, 3 and 2 Then हमारे पास कस्ट है नमबर 5? 8 है Divide करना है हमने 100 के साथ 78 जो है वो 7,8,000 है हमारे पास इसको हमने 10 से जो है वो Divide करना है First है हमने देखना है 3 डिजिट वाला हमारा Divisor है तो हमने देखना है कि 3 डिजिट ही लेने है 7,80 है अब 100 है 100 का टेबल student आपको पता है नहायत easy है और उसमें 100 को अगर हम 7 से multiply करते हैं हमारे पास 700 आज़ेता है मतलब 100 7,700 जीरो में से 0 माइनस करेंगे 0 8 में से कुछ भी माइनस नहीं किया 8 का 8 7 में से 7 माइनस किये 0 यह अब हमारे पास 800 आगिया है 100 को 8 से multiply करेंगे तो 800 आज़ेगा 800 में से 800 माइनस किये 0 लेकिन हमारे पास यह दो जो 0 बच गए है next, end वाले इनको हम उपर write कर देंगे जबके students अगर हमारे पास last वाली amount 0 बच जाती है और अब 0 तो आपको बता है किसी पे भी divide नहीं होता तो वो वाले जो 0 है वो हम उनको answer के साथ write कर देते हैं याले, हम खोष्ट, लेकिन हो dawस Republic यह वो और ऑस चात, क लत जो जास